Hello everyone, welcome to my YouTube channel Mk plus point. इसके पहले का जो वीडियो लेक्चर था उसमें आपको समाप्त किए थे analysis of infinite slope for cohesive soil, जिसमें आपको चारों केस के बारे में बताए थे कि Factor of safety क्या होगा। आज के इस वीडियो लेक्चर में विद्यार्थी आपको बताएंगे definitions of factor of safety. यहाँ देखिए सिलेबस जब आपको बता रहे थे तो हाँ नहीं लिखाए थे, आप यहाँ ऐड कर सकते हैं definition of factor of safety, because हम पढ़ रहे हैं STABILITY OF SLOPES जो सॉइल मैकेनिक्स का चौदहवां मॉड्यूल है। इस मॉड्यूल में विद्यार्थी आपको मेन चीज निकालना है Factor of safety. आप जितना भी टॉपिक देखे होंगे वो रिलेटेड होगा Factor of safety से। तो Factor of safety एक ऐसा टर्म है जिसके हेल्प से हम बता सकते हैं कि कोई स्लोप स्टेबल है या नहीं। तो देखते हैं आज के Factor of safety का डिफरेंट डिफरेंट केस में फार्मूला क्या होता है। सबसे पहला जो आपका Factor of safety का फार्मूला है with respect to shear strength of soil is defined as. अब देखिए शियर स्ट्रेंथ के रिस्पेक्ट में Factor of safety क्या होगा। Factor of safety क्या लिखे हैं कि shear strength of soil by mobilise shear stress tau. अब देखिए विद्यार्थी यहाँ ऊपर शियर स्ट्रेंथ ऑफ सॉइल है, ये तो पता चल गया कि क्या है, और नीचे आपका क्या है मोबिलाइज्ड शियर स्ट्रेस। तो सबसे पहले आपको बताते हैं कि मोबिलाइज्ड का मतलब क्या होता है। मोबिलाइज्ड का मतलब होता है यूज, कि कोई चीज मैक्सिमम कितना है और आप कितना यूज कर रहे हैं, जो यूज हुआ वही चीज कहलाता है मोबिलाइज। फिर भी आपको इसका डेफिनेशन हम पीछे लिखाए हैं कि the amount of shear stress या resistance develop due to load in order to resist the deformation for all the loads less than the maximum possible loads is called mobilise shear stress. इसका मतलब क्या है विद्यार्थी, मान लेते हैं आपके पास तीन ब्लॉक है, इस पर लोड लगाएं P1, इस पे लोड लगाएं P2 और इस पे जो है मैक्सिमम लोड लगाएं, यानी कि इस पर क्या है आपका जो ब्लॉक है वो फेल कर जाता है, टूट जाता है। अब देखिए ये दोनों केस में P1 और P2 load के कारण क्या है इसमें फेलुअर नहीं आया, तो यहाँ जो स्ट्रेस डेवलप होगा वो कहलाएगा मोबिलाइज शियर स्ट्रेस, और यहाँ जो आपका स्ट्रेस आएगा वो हो जाएगा फेलुअर, यानी कि इस पे क्या है आपका ब्लॉक फेल कर रहा है, तो ये आपका मोबिलाइज शियर स्ट्रेस नहीं कहलाएगा। तो देखिए इसमें जो स्ट्रेस आपका डेवलप होगा P1 by A1, इसमें P2 by A2, इसमें P मैक्स बटे A3। मान लेते हैं इसका एरिया A1 है, इसका एरिया A2, इसका एरिया A3। अब देखिए ये दोनों लोड के कारण क्या है ये ब्लॉक आपका फेल नहीं कर रहा है, इसलिए ये दोनों ब्लॉक में जो स्ट्रेस डेवलप हुआ वो कहलाएगा आपका मोबिलाइज शियर स्ट्रेस। लेकिन इस केस में जो आपका स्ट्रेस डेवलप हुआ वो मोबिलाइज नहीं कहलाएगा। यहाँ जो विद्यार्थी P1 का वैल्यू है P2 से कम और P2 का वैल्यू है P मैक्स से कम, यानी कि यहाँ जो आपका मैक्सिमम लोड है P मैक्स है, इसके कारण क्या है आपका ब्लॉक फेल कर जाता है, टूट जाता है। तो आपको पता चल गया होगा कि मोबिलाइज का मतलब क्या होता है। आपको यही ध्यान रखना है कि मोबिलाइज का मतलब होता है कि जो चीज मैक्सिमम मेरे पास है और उसमें कितना हम यूज कर रहे हैं उसी टर्म को बोला जाता है मोबिलाइज।
इसलिए देखिए Factor of safety क्या होगा, C plus sigma bar by tan phi बटे टाउ। शियर स्ट्रेंथ का फॉर्मूला ये हुआ। अब मोबिलाइज शियर स्ट्रेंथ जो भी आपका वैल्यू दिया रहेगा उसका यहाँ रखेंगे तो ये जो रेशियो आएगा आपका Factor of safety आएगा with respect to shear strength of soil. उसके बाद देखिए आपका सेकेंड डेफिनेशन क्या है Factor of safety का, with respect to Cohesion. अब कोहेशन के रिस्पेक्ट में देखते हैं कि Factor of safety क्या होगा। तो Factor of safety क्या है, सी बाई सी एम। यहाँ देखिए सी जो है आपका यूनिट Cohesion ऑफ सॉइल है और सी एम जो आपका है मोबिलाइज्ड Cohesion ऑफ सॉइल। यहाँ सी जो विद्यार्थी आपका यूनिट Cohesion ऑफ सॉइल है। यूनिट इसलिए लिया जा रहा है because आपको यूनिट से ज्यादा कितना भी दिया, दो दिया, चार दिया, पांच दिया, तो क्या करेंगे उसका कोहेशन निकालने के लिए उतना से मल्टीप्लाई कर देंगे। उसके बाद देखिए अगला जो आपका Factor of safety का फॉर्मूला है H C by Z. H C क्या है, Critical Height, जिसका फॉर्मूला होता है four C by gamma tan forty five degree plus five by two. Phi क्या है आपका इंटरनल एंगल Friction है। ये जो फॉर्मूला विद्यार्थी आपको जब अर्थ प्रेशर थ्योरी पढ़ा रहे होंगे अनसपोर्टेड कट, वहां पर आपको ये फॉर्मूला लिखाए होंगे। उसके बाद देखिए थर्ड आपका डेफिनेशन क्या है Factor of safety का, with respect to Friction. अब Friction के रिस्पेक्ट में देखते हैं कि Factor of safety का फॉर्मूला क्या होता है। इसमें देखिए क्या लिखे हैं, Factor of safety बराबर टेन फाइव बटे टेन आई। फाइव क्या विद्यार्थी आपका इंटरनल Friction एंगल है और आई जो आपका है स्लोप है कि आपका स्लोप कितना एंगल पर प्रेजेंट है, वही है यहाँ आई। उसके बाद देखिए लास्ट आपका फॉर्मूला क्या है Factor of safety का, टेन फाइव बटे टेन फाइव एम। जहां भी एम लगा हो रहेगा समझ जाना है वो मोबिलाइज्ड है, मतलब जितना हमको मैक्सिमम था उससे क्या है कम हमको यूज हो रहा है, तो इस टर्म को बोला जाता है मोबिलाइज। तो वही फाइव एम यहाँ है, लिखते हैं यहाँ पर कि where phi M mobilise friction angle. ठीक है विद्यार्थी, आज के वीडियो लेक्चर यहीं और स्टॉप करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में आपको इसका जो भी आगे टॉपिक रहेगा उसको बताएंगे। आज के वीडियो लेक्चर में आपको कहीं डाउट है तो आप अपने डाउट को कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, हम आपके डाउट को दूर करने की कोशिश करेंगे। अगर जो मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के पास इसे शेयर करें और इसको लाइक भी करें। Thank you विद्यार्थी।